Hello trader, my name is Aryan Pal, boom trade में आपका स्वागत है। Price action trading setup part two. जैसा कि हमने आपको बताया था कि मैं price action trading सेटअप पे लगभग 50 पार्ट बनाऊंगा और हर पार्ट में आपको तीन ऐसे price action trading सेटअप में सिखाऊंगा जिनको आप सीखने के बाद आपका जो trading एक्सपीरियंस है पूरी तरह से बेहतर हो जाएगा, पहले से और अच्छा हो जाएगा। ठीक है, जब भी ये बनते हैं आप एंट्री लेते हैं तो आपको 100% प्रॉफिट होता है। तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर इसको इसको देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला हमारा जो price action trading सेटअप है वो है Trend Structure Change. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मार्केट एक डाउन ट्रेंड में है। अगर आपको ट्रेंड एनालिसिस नहीं आता है तो मैंने ट्रेंड एनालिसिस के ऊपर डिटेल में वीडियो बना रखी है, पूरा कोर्स बना रखा है, तो मेरे चैनल पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर इसको आप देख लें। डाउन ट्रेंड में क्या होता है कि मार्केट एक नया लो बनाते हुए नीचे की साइड में आता है। देखिए मार्केट एक नया लो बनाया, फिर एक नया लो बनाया, फिर एक नया लो बनाया, तो ये एक डाउन ट्रेंड की पहचान है। डाउन ट्रेंड में जो बियर है वो मार्केट को कंट्रोल कर रहे हैं। अब हमें ट्रेंड में जो स्ट्रक्चर है वो चेंज कहाँ हो रहा है अब हमें देखना है। वो देखिए जैसे मार्केट यहाँ पर लो लगाया, ऊपर गया, फिर से एक नया लो लगाया, अब ऊपर आया तो इसको फिर से एक नया लो लगाना चाहिए, तभी हमारा जो ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, वो कंटिन्यू रहेगा, मतलब जो बियर है वो मार्केट को कंट्रोल कर रहे होंगे। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं मार्केट नया लो नहीं लगाया, ऊपर चला गया, एक नया हाई लगा दिया। इसका मतलब जो बियर हैं अभी तक मार्केट को डाउन ट्रेंड में कंट्रोल कर रहे थे, अब उनका जो स्ट्रेंथ है वो ऊपर, मतलब नीचे के साइड में स्ट्रेंथ नहीं है, जो बियर का स्ट्रेंथ है वो नहीं है, वो लूज कर रहे हैं। अब इसी जगह पे जो बुल हैं वो मार्केट को टेक ओवर कर लेंगे और मार्केट अप ट्रेंड में चला जाएगा। फिर से समझते हैं, नया लो बनाते हुए मार्केट नीचे आया। अब ये जो डाउन ट्रेंड है इसको कंटिन्यू कब करेगा, जब मार्केट फिर से एक नया लो लगाए। लेकिन जैसे ही नया लो लगा के ऊपर गया, नया लो लगाने मार्केट आया ही नहीं, ऊपर चला गया, एक हाई लगा दिया। और इसी जगह पे जो बुल हैं वो मार्केट को टेक ओवर कर लेंगे और मार्केट अप ट्रेंड में चला जाएगा। तो यहीं पर आप देख रहे हैं, इसी पोजीशन पर आप देख रहे हैं इस जोन में कि जो ट्रेंड डाउन ट्रेंड चल रहा था उसका स्ट्रक्चर चेंज हो गया और मार्केट अप ट्रेंड में चला गया है। हमने एक आपको एक फार्मूला बताया था कि ट्रेंड is your friend, जो ट्रेंड चल रहा है उसको आप फॉलो करिए। अगर डाउन ट्रेंड चल रहा है तो उसमें हमारा जो स्ट्रेटेजी था वो क्या था, सेल ऑन राइज। जैसे ही राइज होता था वहाँ पे सेल हो जाता है, जैसे राइज होता है वहाँ पे सेल हो जाता है, नया लो लगाता है मार्केट। लेकिन यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है ट्रेंड का वो चेंज हो रहा है, मार्केट फिर से नया लो लगाने, इसको यहाँ पे लो लगाता लेकिन नया लो नहीं लगाया, एक हाई लगा दिया ऊपर के साइड में, और यहाँ पे जो बुल है वो मार्केट को टेक ओवर कर लेंगे और मार्केट अप ट्रेंड में चला जाएगा। हमें एंट्री कैसे लेना है कि जैसे ही देखेंगे कि मार्केट अब नया लो नहीं लगा पा रहा है, ठीक है, नया हाई लगा दिया, तो हमें इस पॉइंट पे एंट्री ले लेना है और हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा उसके जो लो रहेगा कैंडल का उसके थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस लगा देंगे और मार्केट एक अप ट्रेंड में जाएगा। ठीक है, तो इस सेटअप को आप छोड़िए मत, हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉफिट होगा।
इंतज़ार करिए सेटअप बनने का। बहुत लोगों को लगता है कि वो ज़बरदस्ती trading करते हैं, कोई सेटअप नहीं है, कोई रूल नहीं है, ऐसे ही बेमतलब का एंट्री लेते हैं कभी भी और लॉस करते हैं। जो प्रोफेशनल ट्रेडर होते हैं, मैं आपको बता दूं कि वो एक उनका सेटअप होता है, रूल होता है, जब सेटअप बनता है तभी एंट्री लेते हैं। तो आपको भी यही करना है, इसलिए मैं आपको price action trading सेटअप सिखा रहा हूँ। पार्ट वन में तीन बताया था, पार्ट टू में भी तीन सीख रहे हो। ऐसे आप पचास पार्ट बनाऊंगा, हर पार्ट में आप तीन सीखोगे, ठीक है। तो जो आपको बेटर लगे, जो आपको समझ में आए, कभी भी बने, आप एंट्री ले लो उसमें। तो ये Trend Structure Change, यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि ये एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर की तरह बना हुआ है पैटर्न, देख रहे हैं इनवर्स हेड एंड शोल्डर। मैंने आपको चार पैटर्न बताया था ना कि एक हेड एंड शोल्डर होता है, मतलब इस तरह से कुछ ये हेड होता है, ये दो शोल्डर होते हैं, ये एक बेरिश पैटर्न होता है। यहाँ पे अगर उसका उल्टा बन जाए तो एक बुलिश पैटर्न होता है, ठीक है। तो इसके जो जब ये ब्रेकआउट होगा, तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, हमें यहाँ पे एंट्री लेना था, उसका जो लो रहेगा स्टॉप लॉस लगाना था, तो आप ये भी देख सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या देखा यहाँ पे Trend Structure Change, कि डाउन ट्रेंड का जब डाउन ट्रेंड चल रहा था उसका स्ट्रक्चर चेंज हुआ, अब मार्केट अप ट्रेंड में जाएगा। दूसरा आता है Weak Consolidation During trend. इसमें आपको क्या करना है, 50 मूविंग एवरेज लगाना है, आपको 50 एम ए लगाना है। ये जो लाइन आप देख रहे हो ब्लू वाली, ये 50 मूविंग एवरेज है। मूविंग एवरेज अगर आपको नहीं आता है तो मैंने मूविंग एवरेज के ऊपर कोर्स बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ जाकर इसको देख लें। मैंने आपको बताया था उस कोर्स में कि ये जो मूविंग एवरेज है, अगर प्राइस उसके नीचे है तो ये हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। तो अब मार्केट क्या है, यहाँ देख रहे हैं weak consolidation during trend. Trend क्या है, डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो हमें क्या फॉलो करना है, सेल ऑन राइज। मार्केट जैसे ही राइज होगा हमें वहाँ पे सेल कर देना है, वहाँ पे सेलर एक्टिव होंगे। तो देखिए यहाँ पे मार्केट नीचे आ रहा था, यहाँ पे बियर मार्केट को कंट्रोल कर रहे थे। अब यहाँ पे मार्केट क्या किया, पॉज ले लिया। तो हमने एक Trend Line ड्रॉ कर दिया, मार्केट क्या किया, पॉज ले लिया, ठीक है। तो जो बियर है वहाँ पे थोड़ा वीक हो रहे थे, और लेकिन यहाँ पे बायर नहीं आ रहे हैं, तो मार्केट में छोटी छोटी कैंडलें बन रही हैं, तो वीक कंसोलिडेशन चल रहा है। जैसे ही इस Trend Line का ब्रेकडाउन होगा, फिर से यहाँ पे जो सेलर हैं, बियर हैं, वो एक्टिव हो जाएंगे और वो टेक ओवर कर लेंगे और मार्केट फिर से नीचे आएगा। फिर यहाँ पे वीक कंसोलिडेशन होगा, हम एक Trend Line ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। मार्केट पॉज होगा, वहाँ पे वीक कंसोलिडेशन होगा, यहाँ पे Trend Line ड्रॉ कर देंगे। जैसे ही Trend Line का ब्रेकडाउन होगा, फिर से बियर मार्केट को टेक ओवर कर लेंगे, यहाँ पे सेलर एक्टिव होंगे और फिर से मार्केट डाउन ट्रेंड में जाएगा, ठीक है। तो ट्रेंड इज योर फ्रेंड, ठीक है। तो अगर डाउन ट्रेंड में है तो जैसे ही राइज होता है सेल हो जाता है, जैसे राइज होता है सेल हो जाता है, मार्केट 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 एक नया लो लगाता है। तो हमारा जो एकदम क्लियर जो हमारा सेटअप है प्राइस एक्शन का, वो क्या है कि अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है, फिफ्टी मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है, ठीक है, तो अगर बियर यहाँ पे लो, यहाँ पे आया, बियर कंट्रोल कर रहा है, मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा है, अगर वीक कंसोलिडेशन हो रहा है और यहाँ पे Trend Line आपको खींच दोगे, अगर उसका ब्रेकडाउन हो गया तो फिर से मार्केट नीचे आएगा। फिर अगर वीक कंसोलिडेशन हो रहा है और यहाँ पे Trend Line ड्रॉ कर दोगे, इसका ब्रेकडाउन होगा तो फिर से यहाँ पे सेलर एक्टिव होंगे, मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। तो इस तरह से Weak consolidation breakdown, down trend जाएगा मार्केट, फिर से वीक कंसोलिडेशन, मार्केट का ब्रेकडाउन होगा यहाँ पे, फिर से मार्केट नीचे आएगा। तो इस तरह से आप वीक कंसोलिडेशन को पहचान के आप वहाँ पे एंट्री ले सकते हो। अगर आप ऑप्शन बायर हो निफ्टी बैंक निफ्टी में तो आप यहाँ पे पुट बाई कर सकते हो। अगर आप स्टॉक में इंट्राडे trading करते हो तो आप यहाँ शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो। तो इस तरह से Weak Consolidation During trend, अगर अप ट्रेंड में है तो उसमें भी ये काम करेगा, उसके लिए मैं अगले पार्ट में आपको बताऊंगा। ओके, तो इंतजार करिए अपने सेटअप का बनने का। पहला सेटअप क्या था, ट्रेंड स्ट्रक्चर, दूसरा है Weak Consolidation During trend. ठीक है, इसमें आपको क्लियर दिखेगा कि मार्केट मतलब कि हमें किधर हमें जाना है। अगर डाउन ट्रेंड में है वीक कंसोलिडेशन ब्रेकडाउन हुआ, फिर से यहाँ पे ऑप्शन trading करते हो तो पुट बाई कर लो, या फिर इंटर trading trading करते हो तो शॉर्ट सेलिंग कर दो स्टॉक को। अब हमारा जो अगला है वो है Weak Secondary Trend, weak consolidation at resistance, lower high consolidation. अब यहाँ पे देख रहे हैं मार्केट यहाँ पे डाउन ट्रेंड में था, मार्केट नीचे आया, ठीक है, मतलब यहाँ तक तो जो बियर है वो मार्केट को कंट्रोल कर रहे थे। अब यहाँ पे मार्केट ने पॉज ले लिया। पॉज लेने के बाद क्या किया कि यहाँ पे एक वीक कंसोलिडेशन होने लगा, जैसा कि हमने 50 मूविंग एवरेज में आपको बताया था। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक Trend Line ड्रॉ कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, एक सेकेंडरी ट्रेंड हम हो जाएगा कि मार्केट अब एक अप ट्रेंड में चला गया है पॉज लेके। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो बायर हैं वो बाई कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन उनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है। जैसे ही इस Trend Line का मतलब ब्रेकडाउन हुआ तो फिर से जो बियर है वहाँ पे एक्टिव हो जाएंगे, जो सेलर है एक्टिव हो जाएंगे और मार्केट को नीचे लेके आ जाएंगे। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, Weak Secondary Trend. तो Weak Secondary Trend हम कैसे पहचानेंगे कि जैसे ही अगर यहाँ पे मार्केट गिर रहा था, यहाँ पे गिर रहा था, गिरने के बाद मार्केट पॉज लेगा, पॉज लेने के बाद छोटी छोटी कैंडलें बनेंगी, ग्रीन कैंडलें। यहाँ यहाँ पे जो रिटेलर बिगनर बाई कर रहे होंगे तो उनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं होगा। ठीक है, तो अभी तक जो बियर हैं वो वेट कर रहे हैं कि जैसे ही Trend Line का ब्रेकडाउन हुआ फिर से वो एक्टिव हो जाएंगे और मार्केट को गिरा देंगे, यहाँ मार्केट को नीचे लेके आ जाएंगे। तो सेम इसी तरह हम Weak Secondary Trend को पहचानेंगे। अब वीक कंसोलिडेशन, अब मार्केट गिर गया है, आपने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया इस जोन में, अगर आपको दोबारा एंट्री करना है फिर से डाउन ट्रेंड में, तब कैसे करना है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये ये चीज़ देखना है, Weak Consolidation एट रेजिस्टेंस, मतलब मार्केट एक देख सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर आपको नहीं आता है तो मैंने वीडियो बना रखी है कोर्स में, तो जाकर उसको देख लें आप। ठीक है, तो अब यहाँ पे देख रहे हैं कि Weak Consolidation एट रेजिस्टेंस, जैसे हम अपने प्रॉफिट बुक के यहाँ पे गिर गया, अब आपको दोबारा डाउन ट्रेंड में एंट्री लेना है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक छोटी छोटी कैंडलें यहाँ पे रेजिस्टेंस लेती हुई नज़र आएंगी। ठीक है, तो अगर मान लीजिए बाई चांस अगर इसका ब्रेकआउट हो जाता, यहाँ ब्रेकआउट हो जाता, तो यहाँ पे जो बायर हैं, क्योंकि जो ट्रेंड था इसका ट्रेंड का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमने पहला वही सीखा कि अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में नया लो बनाते हुए आ रहा है, अगर नया लो फिर से नहीं बना पाया, अगर नया हाई बना दिया तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, Trend Structure Change हो जाएगा और वहाँ पे बायर जो बुल होंगे वहाँ पे मार्केट को टेक ओवर कर लेंगे और मार्केट अप ट्रेंड में चला जाएगा। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं हो रहा है, मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है, यहाँ पे वीक कंसोलिडेशन रेजिस्टेंस ले रहा है। जैसे इसका ब्रेकडाउन हुआ यहाँ पे फिर से जो सेलर है एक्टिव हो गए और यहाँ पे देखिए मार्केट गिरा हुआ है। तीसरा हम जो एंट्री लेंगे वो उसमें क्या है, लोअर हाई कंसोलिडेशन, ठीक है, लोअर हाई कंसोलिडेशन। अब मार्केट क्या हुआ कि नया लो बनाया, फिर से नया लो बनाया, फिर से नया लो बनाया, फिर से नया लो बनाया, तो इसको बोलते हैं अगर लोअर हाई कंसोलिडेशन कर रहा है ना, उसका फिर से अगर ब्रेकडाउन आपको मिल गया नीचे की साइड में तो मार्केट देखिए नीचे की साइड में गया हुआ है। तो ये सेटअप एक price action trading setup है डाउन ट्रेंड में, आपको किस तरह से डाउन ट्रेंड में एंट्री लेना है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे प्राइस गिर रहा था, ठीक है, अगर Weak Secondary Trend है, डाउन ट्रेंड चालू हो गया, यहाँ पे अप ट्रेंड चालू हो गया, डाउन ट्रेंड के बाद अप ट्रेंड चालू हो गया, लेकिन वीक है, जैसे इसका ब्रेकडाउन हुआ यहाँ पे सेलर एक्टिव होंगे, यहाँ पे बियर फिर से कंट्रोल ले लेंगे, टेक ओवर कर लेंगे मार्केट को, मार्केट नीचे आएगा। अब यहाँ पे जो लोअर हाई कंसोलिडेशन है, लोअर हाई कंसोलिडेशन कैसे पहचानेंगे हम कि मार्केट नया लो तो बना रहा है लेकिन कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है, कंसोलिडेट कर रहा है, एक ही रेंज में कर रहा है। जैसे इसका ब्रेकडाउन हुआ फटाक से आपको एक बड़ा मोमेंटम डाउन ट्रेंड में मिलेगा और यहाँ पे आपको ऑप्शन trading करते हो तो उसमें आपको बड़ा जो प्रीमियम है वहाँ पे आपका बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो इस तरह से ट्रेडर आपको प्राइस एक्शन का जो ये trading सेटअप है आपको इनका बनने का इंतज़ार करना है। आपको क्या है ना कि सब कुछ बना बनाया चाहिए, आपको चार्ट में जाओगे, देखो, उसमें ड्रॉ करो, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो, ठीक है, मूविंग एवरेज लगाओ, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करो, तब समझ में आएगा कि कौन सा ट्रेंड चल रहा है। अगर डाउन ट्रेंड है, अप ट्रेंड है, तो कैसे हमें ट्रेड करना है, हमने सारा बता रखा है आपको। तो आप चार्ट में जाइए, ठीक है, अगर आपको इन तीनों में से कोई भी अगर trading सेटअप मिले आपको, निफ्टी, बैंक निफ्टी या फिर किसी स्टॉक में, आप ड्रॉ करिए। आपको नीचे नंबर दिया गया, उस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप करिए कि सर मैंने ये खोज खोज लिया है और क्या ये सही है, क्या ये गलत है, हमने सही ड्रॉ किया, गलत ड्रॉ किया, प्लीज़ जाकर के आप उसको देखिए वहाँ पे। तो I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा, समझने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो अगला हम पार्ट डालें price action trading सेटअप का आपसे मिस ना हो। शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको price action trading course की ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।